Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं Yawan Dhakal. आज मैं आप लोगों को एक ऐसा वर्क के बारे में बताऊंगा। यहाँ पे आप लोगों को India वर्चुअल असिस्टेंट का वर्क मिलेगा, यानी कि India के लिए ये वर्क रहेगा, Work From Home jobs आप लोगों के लिए रहेगा। अब यहाँ पे आप लोगों को रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या-क्या होने वाला है, यहाँ पे आप लोगों को ईमेल मैनेजमेंट का वर्क मिलेगा, आम, कैलेंडर मैनेजमेंट का वर्क मिलेगा, यहाँ पे आप लोगों को एक्सेल स्प्रेडशीट्स का वर्क मिलेगा, डॉक्यूमेंटेशन, ड्राफ्टिंग का काम करना होगा आप लोगों को, डाटा एंट्री का काम रहेगा, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट का काम रहेगा, कस्टमर सपोर्ट का काम रहेगा। आप लोगों को इसी वर्क में, आ, आप लोगों को ये सब वर्क करना होगा। और मेनली यहाँ पे डाटा एंट्री का काम रहेगा, एक्यूरेट डाटा एंट्री का काम आप लोगों को यहाँ पे करना होगा। और यहाँ पे आप लोगों को आ, स-, जानना होगा कि आप लोगों का ये जो वर्क रहेगा ये कंट्रैक्ट बेसिस पे रहेगा, एक साल के लिए कंट्रैक्ट होगा और अगर आप, आप अच्छे तरीके से यहाँ पे काम करते हैं तो आप लोगों का एक्सटेंशन भी यहाँ पे हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लोगों को पेमेंट मिलेगा, आवरली रेट में मिलेगा आप लोगों को रुपीज़ 125 रुपीज़ से लेकर रुपीज़ 187 तक आप लोगों को यहाँ पे पर आवर आप अर्न करेंगे। अगर आप सही तरीके से यहाँ पे काम करते हैं तो आप लोगों को मंथली 20,000 से लेकर 30,000 तक आप यहाँ पे अर्न करेंगे। तो एक अच्छा सा वर्क आप लोगों के सामने लेके आया हूं, एक एक स्टेप में आप लोगों को बताऊंगा, ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा, बिना स्किप किए हुए इस वीडियो को देखिएगा। तो जैसे हम इस, अ, वेबसाइट में आते हैं, आप लोगों को, अ, यहाँ पे इस तरह का दिखाई देगा, come work with us, we are looking for great people to join our growing team. आप लोगों को दिखाई देगा व्यू ओपनिंग्स आप लोगों को यहाँ पे दिखाई देगा। अब आपको नीचे स्क्रॉल करना है और, और ओपनिंग्स दिखाई देगा। डिपार्टमेंट में एनी डिपार्टमेंट आप लोगों को दिखाई दे रहा है, कंट्रीज में एनी कंट्री दिखाई दे रहा है, लोकेशन में एनी लोकेशन आपको दिखाई दे रहा है। इसे आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब हमको करना क्या है, यहाँ पे आना है। यहाँ पे आने के बाद आप लोगों को डिपार्टमेंट को एनी डिपार्टमेंट ही छोड़ देना है और कंट्रीज में आप यहाँ से सेलेक्ट करना होगा। एनी कंट्री है, India, न्यू गिनिया, फिलीपींस और यूनाइटेड स्टेट है। तो हमको India में काम करना है तो India को हम सेलेक्ट करेंगे और डन के बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे हम India को सेलेक्ट करेंगे, देखिए India के लिए वर्क आप लोगों को यहाँ पे मिलेगा। जैसे India executive recruiter remote work रहेगा। आ, दूसरा वर्क है India lead generation manager remote work रहेगा, इसमें भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अब आपको, अ, नीचे स्क्रॉल करना है और वर्चुअल असिस्टेंट आप लोगों को दिखाई देगा। वर्चुअल असिस्टेंट मतलब आप लोगों को अब इस पे अप्लाई करना होगा। आज मैं आप इसी वर्क के बारे में आप लोगों को बताऊंगा। तो यहाँ पे भी, अ, remote work रहेगा, कंट्रैक्चुअल बेसिस में रहेगा। तो अब आप लोगों को अप्लाई का बटन दिखेगा, इस पे आप लोगों को सिंपल ऐसे क्लिक कर देना होगा। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, India वर्चुअल असिस्टेंट का वर्क रहेगा, India remote work contract virtual assistant आप लोगों को दिखाई देगा। Apply to position, use my Indeed resume, apply using LinkedIn, कहीं से भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। अब लेकिन आपको नीचे आना है, जॉब समरी आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हैं। और रेस्पॉन्सिबिलिटीज की बात करें, तो आपको क्या काम करना होगा यहाँ पे, इस चीज को आप लोगों को समझना होगा। सबसे पहले email management, efficiently sort and organise emails, यानी कि आप लोगों को जो भी ईमेल्स है उनको एफिशिएंटली सॉर्ट आउट करना होगा। रेस्पॉन्ड टू रूटीन इंक्वायरीज आपको करना होगा। उसके बाद calendar management, manage scheduling, send reminders and coordinate appointment across different time zones, यानी कि आप लोगों को ये वर्क रहेगा, जो भी शेड्यूलिंग रहेंगे उनको मैनेज करना होगा, रिमाइंडर को आप किसी को आपको भेजना होगा और अपॉइंटमेंट जो रहेंगे उन अपॉइंटमेंट को आप लोगों को कोऑर्डिनेट करना होगा। एंड इसी तरह का आप लोगों को रहेगा वर्चुअल मीटिंग में आपको आ, कुछ वर्क रहेगा वो करेंगे, नेसेसरी टेक्निकल सपोर्ट आप देंगे, डॉक्यूमेंटेशन में आप सपोर्ट करेंगे, social media and website management का आप काम करेंगे, प्रेजेंटेशन में आप रहेंगे और Excel spreadsheet, organise and analyse data using Excel, creating reports, charts and visualisation का काम करेंगे, डॉक्यूमेंटेशन को ड्राफ्टिंग का काम करेंगे, यानी कि prepare and format documents, reports and emails आप लोगों को करना होगा और डाटा एंट्री का काम भी रहेगा यहाँ पे, perform accurately data entry task आप लोगों को करना होगा, ensuring confidentiality and integrity of the information, यानी कि आप लोगों को ये बात ध्यान में रखना है, जो भी इंफॉर्मेशन रहेंगे उनको कॉन्फिडेंशियलिटी आप लोगों को रखना होगा और जो भी डाटा मिलेंगे उनको सही तरीके से आप लोगों को यानी कि एक्यूरेटली एंट्री करना होगा। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट रहेगा और कस्टमर सपोर्ट का काम भी आपको करना होगा। यहाँ पे आप लोगों को इंक्वायरीज जो रहेंगे उसको आप लोगों को सही तरीके से हैंडल करना होगा और जो भी कस्टमर रहेंगे उन लोगों को अप्रोप्रिएट आप लोगों को डायरेक्शन देना होगा। एंड प्लानिंग एंड रिसर्च का वर्क रहेगा, फाइनेंशियल सपोर्ट आप लोग का वर्क रहेगा, तो ये वर्क आप लोगों को रहेगा। Desired skill and qualification, excellent in written and verbal communication, adapted to various business needs. आप लोगों को रिटन और वर्बल कम्युनिकेशन यहाँ पे अच्छी होनी चाहिए और मल्टीपल टास्क एंड डेडलाइंस आपको दिया जाएगा, उसको कंप्लीट करना होगा। इसके बाद आप लोगों को technological proficiency, skilled in office software and highly adaptable to new technologies, आप लोगों को नए नए टेक्नोलॉजीज को अडॉप्ट करना होगा। प्रॉब्लम सॉल्विंग, आप लोगों को प्रॉब्लम सॉल्विंग का जो भी है उसको वो क्षमता आपके पास होनी चाहिए और customer service, commitment to understanding and solving customer needs, ये आप लोगों को समझना होगा कस्टमर का नीड क्या है और जो भी प्रॉब्लम रहेंगे उनको सॉल्व आपको करना होगा। तो flexibility to work across different time zones, अलग अलग टाइम जोन्स में आप लोगों को काम करने की क्षमता होनी चाहिए। डिटेल ओरिएंटेड आपको होनी चाहिए और इंडिपेंडेंटली आप लोग काम करने की क्षमता होनी चाहिए और इंग्लिश यहाँ पे मस्ट रहेगा। आ, तो आप लोगों को बोलने में और लिखने में दोनों ही इंग्लिश आपकी अच्छी होनी चाहिए। तो जॉब डिटेल कंट्रैक्चुअल बेसिस में रहेगा, वन ईयर रहेगा आप लोगों का यहाँ पे पहले वर्क, ठीक है, with the possibility of extension, बाद में ये इंक्रीज हो जाएगा। अब कंपेंसेशन आपको क्या मिलेगा, आवरली रेट मिलेगा रुपीज एक सौ पच्चीस, हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज से लेकर hundred eighty seven rupees per hour आपको यहाँ पे मिलेगा। अगर आप यहाँ पे फुल टाइम वर्क करते हैं तो आप लोगों को मंथली बीस हजार से लेकर तीस हजार, ट्वेंटी थाउजेंड से लेकर थर्टी थाउजेंड तक आप यहाँ पे मंथली अर्न कर सकते हैं। लेकिन आवरली करते हैं तो one hundred twenty five rupees per hour के हिसाब से आप लोगों को यहाँ पे अर्न होगा।
अब वर्क शेड्यूल आप लोगों को 8 A M to 5 P M या 8:30 P M to 5:30 A M आप लोगों का इस तरह का वर्क शेड्यूल रहेगा। और यहाँ पर शेड्यूल में भी चेंज्ड, यानी कि शेड्यूल चेंज होता रहेगा। कभी 8 A M to 5 P M होगा, कभी 8:30 P M to 5:30 A M, इस तरीके से आपको यहाँ पे काम करना होगा। लोकेशन रिमोट रहेगा। यहाँ पे आप लोगों को 50 M B P S internet speed चाहिए यहाँ पे। तो अब आप लोगों को यहाँ पे आना है और अप्लाई टू पोजीशन यहाँ पे आप लोगों को दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे हमको क्लिक करना होगा। एक्चुअली ये डाटा एंट्री का ही काम रहेगा आप लोगों को। तो अप्लाई टू पोजीशन में हम ऐसे क्लिक करेंगे। इस पोजीशन के लिए अब हमको अप्लाई कर देना है। तो हमको यहाँ पे आना है नीचे। नीचे आने पे आप लोगों को पर्सनल डिटेल्स जो भी आपका है ये यहाँ पे डालेंगे, जैसे full name, email address, phone number डालेंगे, एक्सपीरियंस आपको डालना होगा, वर्क हिस्ट्री, एजुकेशन आप डालेंगे। तो यहाँ पे आप लोगों को एक्सपीरियंस समरी आप यहाँ पे डालेंगे। डालने के बाद आप लोगों को यहाँ पे कवर लेटर, आप लोगों को एक अच्छा सा कवर लेटर बनाकर आप यहाँ पे डाल देंगे और सबमिट एप्लीकेशन के बटन पे आपको क्लिक कर देना होगा। ये एक वर्क आप लोगों के लिए रहेगा। ये है वर्चुअल असिस्टेंट का वर्क आप लोगों को रहेगा। इसी तरीके से बाकी जॉब में भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अब एक बार आप लोग एग्जीक्यूटिव रिक्रूटर के बारे में भी हम समझ लेते हैं। इसको अप्लाई के बटन पे हम सिंपल क्लिक करेंगे। जैसे करेंगे ये भी remote work रहेगा, India के लिए रहेगा। तो अब हमको नीचे आना है और जॉब समरी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। जो भी यहाँ का जॉब समरी रहेगा ये आप देख सकते हैं। और क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज आपका क्या रहेगा, आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी इस वर्क में क्या रहेगा, ये generate candidate interest through creative strategies, email blast, LinkedIn mail, connection invites, job posting and etcetera. इस तरह का आप लोगों को रिस्पॉन्सिबिलिटीज रहेगा। कोऑर्डिनेट विद क्लाइंट्स, क्लाइंट्स के साथ कोऑर्डिनेट करेंगे। और आप लोगों को डिजायर्ड स्किल आप लोगों का जो है यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं। पढ़ने के बाद जब डिटेल्स ये है यहाँ पे आप लोगों को आवरली रेट 351 रुपीज से लेकर 844 रुपीज पर आवर मिलेगा। 30,000 टू 70,000 पर मंथ आप लोग यहाँ पे अर्न कर सकते हैं। तो इसके साथ साथ आप लोगों को मंथली बोनस भी आप लोगों को मिलेगा 15,000 से लेकर 50,000 यानी कि 15,000 से लेकर 50,000 रुपए तक आप लोगों को मंथली बोनस भी आप लोग यहाँ पे अर्न कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पे भी अप्लाई टू पोजीशन का बटन पे क्लिक करके यहाँ से भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरह का यहाँ पे जो India के लिए जॉब है उसी जॉब में आप लोगों को अप्लाई करना होगा। आवरली आप लोग यहाँ पे अर्न कर सकते हैं। अच्छा वर्क है, एक बार आप लोग यहाँ पे ट्राई कर सकते हैं। ये एक अच्छा ही नहीं, एक जेन्युइन सा वर्क आप लोगों के सामने लाया हूँ। एक बार अप्लाई करने के बाद आपके पास एक मेल चला आएगा, उसी मेल में आप लोगों को आगे की जानकारी बता दिया जाएगा। तो सही तरीके से फॉर्म को फिलअप कीजिएगा, कवर लेटर एक अच्छा बनाकर आप यहाँ पे डाल दीजिएगा। यहाँ पे सही तरीके का इससे फॉर्म को फिलअप करेंगे तो आपको डेफिनेटली यहाँ पे वर्क मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप इस वर्क में अप्लाई करेंगे। सिंपल है, आप लोगों को अपना डिटेल्स को फिलअप करके यहाँ पे सबमिट कर दीजिएगा। आप लोगों के पास एक ईमेल चला आएगा, उसी मेल में आप लोगों को सारी जानकारी दे दिया जाएगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और इस चैनल के सब सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.